तो बच्चों आज की क्लास शुरू करने से पहले एक वर्ड पे फोकस करिए। वर्ड है कॉन्ट्रा, और कॉन्ट्रा वर्ड जब भी आता है ना तो अक्सर हमारे दिमाग में ऐसी इमेज आती है कि हम कोई नेगेटिव बात कर रहे हैं, जैसे कॉन्ट्राडिक्शन है ना, कॉन्ट्राडिक्शन कि दो लोग दो अलग अलग बातें कह रहे हैं एक ही चीज़ के लिए, किसको समझें, तो हम बोल देते हैं ये कॉन्ट्राडिक्शन है। वहाँ पे कुछ और लिखा है, जैसे अभी एनसीईआरटी में हुआ था, इलेवेंथ में लिखा था डिप्लॉइड सेकेंडरी न्यूक्लियस, इलेवेंथ की एनसीईआरटी लाइन, यस और नो, और ट्वेल्थ में डिप्लॉइड वर्ड यूज नहीं हुआ है। तो ऐसी चीज़ों को हम बोलते थे कॉन्ट्रडिक्शन, मतलब ये नेगेटिव सेंस में ले लिया जाता है। अब एक बार जब क्वेश्चन आया तो बच्चों ने इसी को समझते हुए उस वर्ड को भी नेगेटिव सेंस में ले लिया। सपोज मशारिब ने मुझे, श्रेयांश को और मनब को चाय पर बुलाया कि सर आप आइए, टी पार्टी है, और मैंने और भी लोगों को बुलाया, और इनका फ़ोन आया मेरे पास कि सर आप टी पार्टी पे आ रहे हैं, ऐसा करिएगा चाय की पत्ती लेते आइएगा, चाय बनाने के लिए चाय की पत्ती की ज़रूरत होती है। मैं कहा ठीक है, आई ब्रिंग, क्योंकि पूल पार्टी थी। फिर मैंने श्रेयांश को फ़ोन फ़ोन किया कि आप जा रहे हो? उन्होंने कहा हाँ सर मैं जा रहा हूँ, मेरे पास तो मशारिब का फ़ोन आया था कि तुम चीनी ले आना, चाय बनाने के लिए चीनी की ज़रूरत पड़ती है। और श्रेयांश ने यह बताया कि सर मैंने मनब से बात की थी और उसने कहा कि मुझे भी, मुझसे कहा है कि तुम मिल्क ले आना, चाय बनाने के लिए मिल्क की ज़रूरत पड़ती है। तो क्या ये बच्चों कॉन्ट्रडिक्शन हो गया? एक्चुअली चाय बनाने के लिए इसकी भी ज़रूरत है, इसकी भी ज़रूरत है, इसकी भी ज़रूरत है, है ना। ऐसे वर्ड्स को, ऐसे सेंटेंसेस को बोलते हैं कॉन्ट्राडिस्टिंक्शन। समझे आप या नहीं? यहां पर सेंस पॉजिटिव हो गया, नेगेटिव सेंस नहीं है, क्या कहलाएगा ये? कॉन्ट्राडिस्टिंक्शन कहलाएगा। एक और वर्ड इसके जैसा है, contrivance. Do you know the meaning of this? Contrivance, contrivances for self pollination. आज इसी से शुरुआत हो रही है।
हिंदी में अगर आप इसका गूगल मीनिंग देखेंगे तो आपको पता चलेगा इसका मीनिंग है युक्ति। अब आपको हिंदी भी समझ में नहीं आएगी। What is the meaning of युक्ति? गूगल पे इस वर्ड का ये मीनिंग है, चेक करिए, चेक इट नाउ। ये क्वेश्चन अगर आ गया तो क्या लिख करके आते हैं? और आता है इसी लैंग्वेज में, यही वर्ड यूज होता है। पहले तो ये बताइए स्पेलिंग क्या है गूगल पे, इस वर्ड की स्पेलिंग क्या है गूगल पे, ये बताइए पहले। Contrivance, T R I and V A N C E S, contrivances, है ना। तो कॉन्ट्रीवेंस का मतलब क्या है, हिंदी में क्या लिखा है? युक्ति। नहीं लिखा युक्ति? यस। तो युक्ति का मतलब होता है कि कौन से ऐसे फीचर्स हैं जो प्रमोट करेंगे सेल्फ पॉलिनेशन को। फ्लावर के कौन से ऐसे फीचर हैं, पॉइंट इन सपोर्ट, हमें पॉइंट इन अगेंस्ट नहीं लिखना है, हमें पॉइंट इन सपोर्ट लिखना है। बात समझ में आ रही है? तो इस वर्ड को जरा अपने डायरी में अलग से लिख लेना, क्योंकि कभी-कभी क्वेश्चन इस वर्ड के साथ ही आता है। What are the contrivances of self pollination, what are the contrivances of cross pollination. ठीक है, वर्ड ये यूज होगा, contrivance. Self pollination is also called selfing और इनब्रीडिंग। तो आप लोगों ने कल ये नहीं कहा मुझसे कि क्रॉस पॉलिनेशन को आउटब्रीडिंग कहते हैं और सेल्फिंग का अपोजिट वर्ड नहीं बनाया। भाई इसके तीन है तो उसके भी तीन होने चाहिए। क्रॉस पॉलिनेशन और इसका तो हो गया आउटब्रीडिंग, इसका उल्टा क्या होगा? क्रॉसिंग ही तो है ये selfing. Selfing is crossing. Landing of pollen grain on stigma is crossing. समझे कि नहीं? तो crossing is not opposite of selfing. Cross का मतलब जब भी दो प्लांट के मेल और फीमेल गैमीट मीट करें, दैट इज कॉल्ड क्रॉसिंग, चाहे वो सिमिलर में हो या डिसिमिलर में हो। So you don't have opposite of this for this, ठीक है, ध्यान रखना। कभी आप क्रॉसिंग लिख करके आ जाएँ, क्रॉसिंग मत लिखना। जब कभी भी दो प्लांट के बीच में एंथर और स्टिग्मा या पॉलन और स्टिग्मा का कांटेक्ट होता है, दैट इज क्रॉसिंग, ठीक है, उसको बोलते हैं क्रॉस हाइब्रिडाइजेशन। हम सीखेंगे उसको भी, अभी इसकी बात कर रहे हैं पहले। <clears throat> इसमें एक तो आया बच्चों ऑटोगेमी और दूसरा था गिटोनोगेमी। पता है गिटोनोगेमी का जो डायग्राम पिछली क्लास में मैंने बनाया था, इससे पहले वाली क्लास में, उससे आप एग्जाम्पल उस कल ही बता सकते थे मुझे। गिटोनोगेमी का एग्जाम्पल देखिए, एक ही प्लांट की दो अलग-अलग ब्रांचेस पर, एक पर स्टेमिनेट फ्लावर है, एक पर पिस्टिलेट फ्लावर है। मैंने कहा था एनसीईआरटी में एग्जाम्पल नहीं है तो आपको कहना चाहिए था हम बताते हैं। नो, नॉट एट ऑल। मैंने तो क्लास में बना के दिखाया था चैप्टर वन में जी। अब क्यूकर बिट्स बोलेंगे या अपने मार्क्स बढ़ाएँगे? आप लिखिए bottle gourd comma sponge gourd, yes और no, bitter gourd, watermelon, cucumber. अपने नंबर बढ़ाएँगे कि नहीं बढ़ाएँगे? आप किसी को ये क्यों बता रहे हैं कि हमें पता है कि ये सब एक ही फैमिली के मेंबर्स हैं? ऐसा थोड़ी होगा। तो दो तीन एग्जाम्पल तो आप लिख देंगे। ये तो हमको हमारी पिछली स्टडीज से मिला क्यूकर बिट्स, अभी हमारी एनसीईआरटी भी हमको हेल्प करेगी इसमें एडिशन के लिए। बट एक बात क्या होती है, कंटिन्यूड सेल्फिंग और self pollination results in inbreeding depression. ये बात बच्चों दो जगह लिखी हुई है, एक तो चैप्टर टू में है जो अभी हम पढ़ रहे हैं, एक चैप्टर नाइन में है पेज नंबर वन सिक्सटी सेवन। बाद में देखिएगा, ग्रीन बटन अभी नहीं दबाना था, ठीक है। Strategies for enhancement in food production chapter का नाम है, वहाँ पर पेज नंबर वन सिक्सटी सेवन पर भी इसके बारे में लिखा हुआ है। यानी कि चैप्टर टू में भी पूछा जा सकता है और चैप्टर नाइन में भी पूछा जा सकता है। व्हाट इज इनब्रीडिंग डिप्रेशन, सीधा क्वेश्चन आता है स्ट्रेट फॉरवर्ड, बच्चे लिख करके आ जाते हैं, प्लांट डिप्रेशन में चले जाते हैं।
सच में लिखा है, आप ऐसे ही हैं सर। आपने तो कहा था जब क्वेश्चन में कुछ ना समझ में आए कोई एक वर्ड पकड़ लेना जिसका मीनिंग तुम जानते हो, उसके बारे में लिख देना, आंसर सही हो जाएगा। ऐसा मैं सिखाता भी हूँ बच्चों को। तो ये वाला वर्ड भी तो पकड़ो, यस और नो। अभी हम इसकी और इसकी अलग-अलग बात नहीं कर रहे हैं, अभी हम सिर्फ इसकी बात कर रहे हैं। ये दो टाइप की थी, यस और नो। ऑटोगेमी में क्या था, एक ही फ्लावर के एंथर के पॉलन ग्रेन उसी के स्टिग्मा पर आएंगे, यस और नो। जैसे ही हम यहां पहुंचेंगे या इससे आगे एलोगेमी और जीनोगेमी या क्रॉस पॉलिनेशन में पहुंचेंगे तो वहां पर एजेंट्स की जरूरत पड़ने लगेगी, एजेंसीज की जरूरत पड़ने लगेगी पॉलन ग्रेन को ट्रांसफर करने के लिए। यहां पर स्पेशली यहां पर नो एजेंट रिक्वायर्ड। ये फायदा है, एडवांटेज है कि डिसएडवांटेज है? हम हर बात को बुरा ही क्यों समझें, पॉजिटिव पॉइंट्स भी तो निकालें। मुश्किल क्वेश्चन वो होता है जो इजी टॉपिक पर बने। What are the advantages of self pollination? जिंदगी भर हमको सेल्फ पॉलिनेशन बुरा बताया जा रहा है, क्रॉस पॉलिनेशन अच्छा बताया जा रहा है, क्योंकि हमारे दिमाग में क्या बात बिठा दी गई है कि सेल्फ पॉलिनेशन से वेरिएशन नहीं होते, यही तो सिखाया गया। क्रॉस पॉलिनेशन से वेरिएशन होते हैं, तो जो वेरिएंट्स होंगे वो ज़्यादा इवॉल्व होंगे। तो हमने क्रॉस पॉलिनेशन को सेल्फ पॉलिनेशन से हमेशा अच्छा माना है। किसको अच्छा माना है? क्रॉस पॉलिनेशन को अच्छा माना है, सेल्फ पॉलिनेशन को अच्छा नहीं मानते। हम कहते हैं इसमें वेरिएंट्स नहीं आते, है ना। हमसे क्वेश्चन क्या पूछा जाएगा, what are the advantages of self pollination. हम उसमें भी एडवांटेज वर्ड को डिसएडवांटेज पढ़ेंगे और डिसएडवांटेजेस लिख करके आ जाएंगे। घर आके पता चलेगा एडवांटेज पूछी थी। ऐसा होता है, आंखों के आगे पर्दा छा जाता है, अंधेरा आ जाता है पेपर के टाइम पर, क्योंकि हमने आंसर तो पहले ही सोच रखा है ना, सर कुछ भी पूछें आंसर तो हमें यही देना है, यस और नो। फिर वही बात इलेवेंथ की याद है, do you hear listen? Hmm hmm you listen, you don't hear, है ना। और इसका एक्सपेरिमेंट भी हम कर चुके हैं, करा था कि नहीं करा था इलेवेंथ में, याद है? तो ये वाला काम करना है, ध्यान से देखिए कि लिखा हुआ क्या है। अभी क्या बात हो रही है, सेल्फ पॉलिनेशन के फायदों की बात हो रही है। देखिए एक फायदा क्या आ गया, जो प्लांट सेल्फ पॉलिनेशन करते हैं उन्हें नेचर में किसी चीज़ पर डिपेंडेंट वो नहीं है, ना हवा पे ना पानी पे। हवा और पानी एबायोटिक फैक्टर्स हैं, नॉन लिविंग फैक्टर्स हैं, यस और नो। बाकी जो एनिमल्स हैं, चाहे वो इंसेक्ट्स हो गए, बर्ड्स हो गए, वो सब क्या हो गए, बायोटिक कंपोनेंट्स, बायोटिक फैक्टर्स। इनकी ज़रूरत ही नहीं है ऑटोगेमी को, अपने आप ही पॉलन ग्रेन स्टिग्मा पर आ जाएंगे, हाँ या ना? नो एजेंट रिक्वायर्ड। ये पहला एडवांटेज हुआ। दूसरी बात, ऑटोगेमी में अभी ये रखा है इतना बड़ा डिसएडवांटेज, सेल्फ पॉलिनेशन का है कि नहीं? डिसएडवांटेज है, इसकी बात बाद में करेंगे। ये देखिए, ऑटोगेमी से पक्का सीड बनेगा, क्रॉस पॉलिनेशन में हो भी सकता है नहीं भी, कि हुआ ही नहीं क्रॉस पॉलिनेशन। कितनी बार हम पेड़ लगाते हैं फल नहीं आते उसमें, है ना। यहाँ पे अगर आप सेल्फ पॉलिनेटेड प्लांट लगाएंगे तो हंड्रेड परसेंट आपको सीड मिलेगा, फ्रूट भी मिलेगा। क्रॉस पॉलिनेशन में मेरे घर पे मिर्च के पेड़ जब भी लगते हैं उसमें मिर्च आती नहीं है, एक दो एक दो आती हैं। तो किसी ने मुझे बताया कि ऐसा करो, जब इसमें फ्लावरिंग हो तो ब्रश ले लेना, ब्रश से ना फ्लावर्स पे ऐसे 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 सब डस्टिंग कर देना, इधर से उधर पॉलन ग्रेन ट्रांसफर हो जाएंगे तो शायद मे-, फिर आ जाती हैं। एजेंट्स की ज़रूरत है ना, तो यहाँ पर चांसेस उतने बढ़िया नहीं है। यहाँ पर क्या लिखा है, एश्योर्ड। एश्योरेंस किसका देते हैं हम? एश्योरेंस का मतलब हंड्रेड परसेंट होगा आपका काम, यस और नो। एश्योरेंस है, गारंटी से भी बड़ी बात है ये, यस और नो। एक होती है वारंटी, फिर होती है गारंटी, और फिर ये एश्योरेंस कि नहीं होना ही होना है। ये एडवांटेज है कि डिसएडवांटेज है? दो हो गई, यस और नो। अभी तीसरी और बताऊंगा मैं, उसके लिए थोड़ा सा इंतजार करिए। यहां आ जाते हैं। What is the meaning of inbreeding depression? Loss of vigour. You know the meaning of vigour? Potential, ठीक है, चाहत। Loss of vigour to form hybrid. अगर आप सिर्फ इतना लिख करके आ जाएंगे आपको पूरे नंबर मिल जाएंगे बच्चों। क्या? किसी प्लांट में हाइब्रिड बनाने का पोटेंशियल खत्म हो जाए, ठीक है। हाइब्रिड क्या होता है आप सब जानते हैं, अभी मैं आपसे पूछूंगा आप बता देंगे मुझे इनमें से हाइब्रिड कौन है। देखिए इधर देखिए, वन टू थ्री में से हाइब्रिड कौन है?
ये हाइब्रिड है, ये भी है, स्मॉल टी स्मॉल टी और कैपिटल टी कैपिटल टी, ये भी हाइब्रिड नहीं है, ये भी हाइब्रिड नहीं है, ये हाइब्रिड है। हाँ या ना? सबको पता है हाइब्रिड किसे कहते हैं। क्या आपको पता है ये क्या है और ये क्या है? डोमिनेंट एंड रेसेसिव, चलो ये भी सही है। और इनको कहते हैं pure line. What it is called? Pure line. Pure line की डेफिनेशन अभी पढ़ लें तो बेहतर होगा, चैप्टर नाइन में फिर दोबारा पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। प्योर लाइन का मतलब होता है सिंगल सेल्फ फर्टिलाइजिंग होमोजाइगस। अभी किसी बच्चे ने पीछे से बोला था होमोजिनस, होमोजिनस की जगह क्या वर्ड बोलना था उसको? होमोजाइगस। ठीक है बेटा, it is homozygous, single self fertilizing homozygous individual. इसको हम क्या बोलते हैं? Pure line. और इसको हम एक नाम और देते हैं, true breeding plant. Pure line का एक नाम और भी है, क्या? True breeding plant. क्यों कह रहे हैं इसे ट्रू ब्रीडिंग प्लांट? क्योंकि इसमें दोनों लेटर एक जैसे हैं। अभी ये लेटर क्या है ये चैप्टर फाइव में समझ में आएगा। ठीक है, कैपिटल टी कैपिटल टी है, ये भी प्योर लाइन है, स्मॉल टी स्मॉल टी, इसमें भी दोनों लेटर सेम है, यस और नो। क्या है ये? होमोजाइगस इंडिविजुअल है। जो प्लांट ब्रीडर्स होते हैं बच्चों या एनिमल ब्रीडर्स होते हैं, वो कभी भी इनको सेलेक्ट नहीं करते अपने क्रॉस के लिए। क्रॉस कराने के लिए उनको प्योर प्लांट चाहिए, प्योर लाइन चाहिए होती है। तो जो ऑटोगेमी या सेल्फ पॉलिनेशन है, इससे क्या होता है? होमोजाइगोसिटी बढ़ती रहती है, इंक्रीजेस। फायदा हुआ कि नुकसान? सेल्फ पॉलिनेशन से एक जैसे प्लांट आने शुरू हो जाते हैं, होमोजाइगस इंडिविजुअल आने शुरू हो जाते हैं, प्योर लाइन आनी शुरू हो जाती है। क्या वो हमें जरूरत पड़ेगी उनकी ब्रीडिंग प्रोग्राम में या नहीं? तो ये फायदा हुआ ना, होमोजाइगोसिटी बढ़ रही है, सीड सेट मिल रहा है, एजेंट्स की जरूरत नहीं पड़ रही है। ये तीन क्या हो गई? एडवांटेजेस ऑफ सेल्फ पॉलिनेशन, जो सबसे मुश्किल पार्ट था। हमें चार टॉपिक पढ़ने हैं, क्या क्या? Advantages of self pollination, disadvantages of self pollination, advantages of cross pollination and disadvantages of cross pollination. एक तो आज ही आपने सीख लिया डिसएडवांटेज ऑफ क्रॉस पॉलिनेशन, इसका उल्टा कर दें, हाँ या ना? इसका उल्टा कर दें, इसका उल्टा कर दें, यानी कि डिसएडवांटेज तो क्रॉस पॉलिनेशन के भी हो गए। अब दो ही तो टॉपिक बचे, यस और नो। वो उसमें से भी एक पढ़ेंगे, दूसरे वाले को उल्टा कर देंगे, जो इसके लिए पढ़ेंगे उधर उल्टा कर देंगे, यस और नो। जैसे कि एडवांटेज क्या थी भाई, होमोजाइगोसिटी इंक्रीज हो रही है, है ना, लेकिन डिसएडवांटेज थी कि इसकी वजह से हाइब्रिड बनाने का पोटेंशियल खत्म हो जाता है। Loss of vigour to form hybrid is called inbreeding depression. हम ये नहीं लिखेंगे कि प्लांट डिप्रेशन में चले जाते हैं, हम क्या लिखेंगे, हाइब्रिड बनाने का पोटेंशियल प्लांट का कम होता चला जाता है, खत्म हो जाता है फाइनली। फिर क्या कराना पड़ता है, फिर ये कराना पड़ता है, ठीक है। और वो भी देखेंगे, एक्चुअली एग्जैक्टली देखेंगे कि क्या चीज है। You got this, what is the meaning of inbreeding depression? क्या होता है? Loss of vigour to form hybrid, चाहे प्लांट हो चाहे एनिमल हो, दोनों में ही ये हो सकता है। Loss of vigour to form hybrid, note भी करते जाइए साथ साथ। चैप्टर फाइव में आप सीखेंगे कि किसी भी प्लांट या एनिमल को इनब्रीडिंग डिप्रेशन से बाहर निकालने के लिए क्या करना पड़ता है। चैप्टर फाइव में सीखेंगे, अभी नहीं, ठीक है। <clears throat> How to overcome inbreeding depression you will learn in chapter five, लिख दीजिए और रेफरेंसेस जरूर लिखा करिए। इनब्रीडिंग डिप्रेशन चैप्टर टू में किस पेज पर है, वहां पर आप लिखेंगे रेफर टू पेज नंबर 167, और पेज 167 पर क्या लिखेंगे, रेफर टू पेज नंबर 31, ठीक है।
एक और सिंपल क्वेश्चन है, can anyone give me an example of autogamy? Garden pea, बहुत बढ़िया। सेल्फ पॉलिनेशन कितने दिनों से बात हो रही है? टेन से पढ़ लें कि मेंडल को पी प्लांट की ये बात बहुत पसंद आई कि उसमें सेल्फ पॉलिनेशन होता है, है ना? तो पी हो गया। अब ऑटोगेमी पे बात करते हैं। गिटेनोगेमी के बारे में हमारी बुक में बस एक ही लाइन लिखी हुई है, transfer of pollen grain from the anther of a flower to the stigma of another flower on the same plant. ठीक है, और एग्जाम्पल क्यूकरबिट्स हैं, बाकी एग्जाम्पल बाद में ऐड करेंगे, इसको यहाँ से हटा देते हैं। है ये सेल्फ पॉलिनेशन। इसको उल्टा कर देंगे तो क्या बन जाएगा? इसका उल्टा टॉपिक क्या होगा? जो जो यहाँ पढ़ेंगे उनको उल्टा कर देंगे तो वो बन जाएंगे कॉन्ट्रीवेंसेस फॉर क्रॉस पॉलिनेशन। ठीक है, जो यहाँ पढ़ेंगे उसको उल्टा कर देंगे, यानी कि हम दो टॉपिक पढ़ लें एक साथ, और ये वो टॉपिक जो बोर्ड्स में आते हैं। ठीक है, फालतू कुछ भी नहीं है। क्या पता एनसीईआरटी में ये हो ना, तो फिर क्यों पूछा जाता है? क्योंकि एनसीईआरटी में दूसरा वाला होगा इसलिए पूछा जाता होगा। बट है सब कुछ मिलेगा आपको पढ़ने पर। ठीक है, इसको दूसरे तरीके से पूछ सकते हैं क्या? कोई और तरीका है इस क्वेश्चन को पूछने का? Easy language, characters of the flowers और प्लांट्स that follow और अंडरगोज क्या? सेल्फ पॉलिनेशन। हाँ या ना? इसे आप कैसे पढ़ेंगे मुझे नहीं पता, मेरे सर जैसे पढ़ते थे मैं तो वैसे ही पढ़ता हूँ। वो इसको बोलते थे क्लाइस्टो, आप पढ़ते हैं इसे क्लीस्टो, जैसे चाहे पढ़िए, स्पेलिंग मिस्टेक नहीं होनी चाहिए। क्लीस्टो मीन्स क्लोज्ड, ठीक है, जो फ्लावर बड कभी ओपन ही नहीं होती, जो फ्लावर बड कभी ओपन ही नहीं होती। पता है इसे अगर आप ऐसे बोलेंगे जो फूल कभी खिलते ही नहीं, तो उन्हें फूल कह देंगे हम, जो खिला नहीं है। यस और no? Flowers that remain closed. Flower जब बोल दिया तो क्लोज क्यों बोल रहे हैं? यस और नो? फ्लावर तो जब बनता है जब बड ओपन होती है, एंथेसिस होता है। यस और नो? कुछ ऐसे प्लांट्स हैं जिनकी फ्लावर बड्स कभी भी खुलती ही नहीं है। ठीक, तो बड स्टेज में पॉलिनेशन हो रहा है और वहां पर क्या होगा? Assured seed set, hundred percent guarantee है कि पॉलिनेशन होगा। जो फूल कभी खुलते ही नहीं, अब ठीक है, हैं, तो जो फ्लावर बड कभी ओपन नहीं होती। ठीक है, <clears throat> आप सबके घर में ये प्लांट होता है, ये इंग्लिश नेम है पेंजी। छोटे छोटे पॉट्स में छोटे छोटे पेड़ होते हैं और ऐसा लगता है बटरफ्लाई बैठी हुई है, फ्लावर का शेप ऐसा होता है, पर्पल कलर का, जाड़ों में आती है पेंजी, बहुत देख, सबने देखा होगा, स्कूल में भी होती है पेंजी। पर्पल और वाइट पेटल्स होते हैं बड़े बड़े, है ना। और ज़्यादातर जो स्पीशीज़ हैं वो पर्पल और भी कलर के आते हैं, अब तो पिंक भी आ रही है। तो इसका साइंटिफिक नेम रख दिया वायला, क्योंकि वायलेट है ना, तो नाम क्या रख दिया? वायला। एक प्लांट और है कमेलाइना, आप इसे कमेलिना भी पढ़ सकते हैं, डिपेंड्स अपॉन यू। इन सब में हमें किस तरह के फ्लावर्स देखने को मिलते हैं, हमारी बुक हमें बता रही है क्लीस्टोगेमस और क्लाइस्टोगेमस, फ्लावर बड ओपन नहीं होगी, और कैज्मोगेमस जिसमें फ्लावर ओपन हो जाएगा, फ्लावर बड ओपन हो जाएगी। एक प्लांट और होता है ऑक्सैलिस, ये इलेवेंथ में आपको दिखाया था, फिर से दिखा देता हूं, देखेंगे? आंख बंद करिए सर, आंख बंद करके कैसे दिखेगा? आंख बंद करके कोई देख सकता है? बिल्कुल देख सकता है, आंखें बंद करो। कभी आप नर्सरी में गए, गार्डन में गए किसी में, वहां पर नालियां होती हैं पेड़ों को पानी पहुंचाने के लिए, उन नालियों के किनारे एक छोटा सा पेड़ निकलता है, बहुत छोटा सा पेड़ होता है, और उसकी पत्तियां ऐसे फ्लावर की तरह अरेंज होती हैं। इसकी पत्तियों को बच्चे तोड़ के खाते हैं, खट्टी होती हैं। यह है ऑक्सैलिस।
इलेवेंथ में भी कई जगह नाम आया, कभी जाना नर्सरी में और आप माली से बोल देना वहाँ पर जो भी हो, गार्डनर जो भी हो, कि भाई हमें ज़रा ऑक्सैलिस दिखा दोगे, ये तो ये है, देखो नाली के किनारे निकल रहा है, वो साफ पानी होता है उसमें, नाली डज नॉट मीन्स कि जैसा पानी सड़क पे चल रहा है, साफ पानी बिल्कुल। और पत्तियाँ तो बच्चे तोड़ करके खाते हैं इसकी बहुत। अब पता नहीं आप लोग निकले नहीं ना दो साल से बाहर, अब आए हैं तो ज़रा आ जाइए जल्दी से, पेज नंबर 27। तो देखिए सबसे इंपॉर्टेंट जो फीचर है वो क्या है, जिसमें 100% गारंटी है कि सेल्फ पॉलिनेशन होगा। टॉप मोस्ट पॉइंट क्या? क्लीस्टोगेमी। बच नहीं सकता प्लांट सेल्फ पॉलिनेशन से, हाँ या ना भाई? हम ये कह रहे हैं कि ये पॉइंट सपोर्ट कर रहे हैं सेल्फ पॉलिनेशन को, ये ये फीचर सपोर्ट कर रहे हैं सेल्फ पॉलिनेशन को। उनमें कौन सा ऐसा फीचर है जिससे सिर्फ सेल्फ पॉलिनेशन ही हो सकता है, क्रॉस हो ही नहीं सकता? हो सकता है क्रॉस जब फ्लावर बड ओपन ही नहीं हो रही है, तो 100% सेल्फ पॉलिनेशन होगा क्लीस्टोगेमस प्लांट्स में और फ्लावर्स में। ठीक है, बाकी पॉइंट जो हैं वो भी सपोर्ट कर रहे हैं, कॉन्ट्रीवेंसेस हैं सेल्फ पॉलिनेशन के लिए, लेकिन वो थोड़े से वीक हैं, उसमें क्रॉस के चांसेस भी हैं, बट ज़्यादातर चांसेस किसके हैं? ठीक है, अब क्रॉस पॉलिनेशन के लिए क्या हो जाएगा भाई कॉन्ट्रीवेंस? अपोजिट कर दो इसका। कैस्मोगेमस फ्लावर्स है तो उनमें क्रॉस पॉलिनेशन के चांसेस होंगे कि नहीं होंगे? एज इट इज। इसको हम एक नाम और भी देते हैं, इन ब्रीडिंग डिवाइसेस। इस नाम से टॉपिक नहीं है एनसीईआरटी में। Characters of the flower, plant के कौन से फीचर हैं जो सेल्फ पॉलिनेशन को सपोर्ट कर रहे हैं, तो आपने इसका नाम सुन लिया, किस नाम से आ रहा है? Contrivance for self pollination. In other words क्या है ये हो गए, तो कॉन्ट्रीवेंस फॉर क्रॉस पॉलिनेशन क्या हो जाएगा? आउटब्रीडिंग डिवाइसेस, क्योंकि उसका दूसरा नाम था आउटब्रीडिंग। क्या आउटब्रीडिंग डिवाइसेस के नाम से कोई टॉपिक है हमारी बुक में? किस पेज पर है? देखिए पेज 31 पर आउटब्रीडिंग डिवाइसेस हैं, पूरा पैराग्राफ है एक, वहाँ से हम चार पॉइंट निकालेंगे। कितने? चार। अगर वो चार पॉइंट हम निकाल लें और उन चारों को उल्टा कर दें तो क्या हो जाएगा? चार इनब्रीडिंग डिवाइसेस हमें पता चल जाएँगे। यस और नो? इस नाम से भी आ सकता है, इस नाम से भी आ सकता है, इस नाम से भी आ सकता है, तीन अलग-अलग तरह से पूछा जा सकता है। तो पहला इनब्रीडिंग डिवाइस क्या हुआ? क्लीस्टोगेमी, है ना। दूसरा Monoecious flower, bisexual flower तभी तो होगी। यूनिसेक्सुअल फ्लावर में सेल्फ पॉलिनेशन हो ही नहीं सकता, कैसे होगा? तो किधर चला गया वो? आउटब्रीडिंग डिवाइस हो गया कि नहीं हो गया? Dioecious flower, dioecy, dioecious flower किसका फीचर हो गया? आउटब्रीडिंग डिवाइस का, ठीक है। मोनोशियस फ्लावर का मतलब बाइसेक्सुअल फ्लावर। अच्छा, बाइसेक्सुअल फ्लावर में क्रॉस पॉलिनेशन हो सकता है? हो सकता है, फ्लावर ओपन हो रहा है ना भाई, हो सकता है ना, लेकिन सेल्फ के चांसेस भी होते हैं। इसमें नहीं है, इसलिए इसे टॉप पे रखा है हमने क्लीस्टोगेमी को, समझ रहे हो? यहाँ सेल्फ भी हो सकता है, क्रॉस भी हो सकता है। पी में दोनों होते हैं, पी में सेल्फ तो होता ही है, क्रॉस कराया जा सकता है क्योंकि पी के फ्लावर बाइसेक्सुअल हैं, ठीक है। Anther dehiscence and stigma receptivity are synchronized. ये तो मैंने सेंटेंस की फॉर्म में लिखा है, टर्म्स मैं आपको अभी दूंगा इसके। कुछ चीजों के बच्चों सेंटेंसेस हैं, टर्म्स नहीं हैं, कुछ टर्म्स हैं, सेंटेंसेस नहीं हैं। हमें तो नॉलेज कंप्लीट करनी होती है, यस और नो। एंथर जिस वक्त खुल रहा है उसी वक्त स्टिग्मा भी रिसेप्टिव हो जाए, हाँ या ना, तभी तो सेल्फ पॉलिनेशन होगा। बोलो, ये बताइए आईक्यू कैसे निकालते हैं? इंटेलिजेंस क्वोशंट हम सबका क्या होना होता है मालूम है कुछ? कितना होता है हम लोगों का? सत्तर पिछहत्तर इतना ही होता है, एट्टी है ना एवरेज। एट्टी तक भी बहुत बढ़िया माना जाता है, एट्टी अगर हो तो, तो सेवेंटी फाइव तक जाता है। वो जो ट्वेंटी फाइव परसेंट बचा वो क्या है, कैसे निकालते हैं आईक्यू मालूम है? ये लो, मैंने सिखा दिया ना आपको। जब से हमें पागलपन शुरू हुआ है तब तक की एज, यही तो होगा मेंटल एज। जब से हम मेंटल हुए हैं तब से अब तक की एज, और क्या, जब से दिमाग आया है। मेंटल एज क्या है आपकी? ग्यारह साल, बारहवीं में हैं आप।
समझे कि नहीं? एक्चुअली 11 साल भी नहीं है, क्योंकि इलेवेंथ आपने 100% से पास नहीं किया, तो it will be near about 10.7, 10.8। Mental age समझ में आई? Upon chronological age, what is this? आप कब से दुनिया में आए हुए हैं, हैं? Your actual age. अब आप हैं तो 16 साल के, है ना? कितने शर्म की बात है कि 12वीं में, 16वीं में नहीं है। ट्वेल्थ के बाद थर्टीन क्लास, फिर फोर्टीन क्लास, है ना? 12वीं के बाद 13वीं में, फिर 14वीं में, फिर 15वीं में बीएससी पूरा हो जाएगा। 16वीं क्लास में एमएससी फर्स्ट ईयर, मास्टर्स का पहला साल, एमएससी सेकेंड ईयर, मास्टर्स का दूसरा साल, 17 साल, Like that. तो अब देख रहे हैं आप कैसे क्या निकलेगी इसकी वैल्यू ट्वेल्व अपॉन सिक्सटीन की। देखिए what is the value of twelve upon sixteen, आ गया 75, यस और नो? ट्वेल्थ पास करेंगे तो 17 साल के हो जाएंगे, यस और नो? और ट्वेल्थ को जितने अच्छे ज़्यादा मार्क्स पास करेंगे वही आपका आईक्यू आ जाएगा। अब टर्म सीखिए, टर्म है डाई। डाई माने दो, को, chrono, time, actual time, gamy मतलब गैमीट्स दोनों अलग अलग टाइम पर मैच्योर हो रहे हैं। क्या मतलब हुआ? Anther dehiscence and stigma receptivity are not synchronized. ठीक है, अगर एंथर पहले खुल जाए, यानी कि मेल गैमीट पहले मैच्योर हो जाए, तो उसका नाम रख दिया प्रो। प्रो माने पहले, एंड्रो माने मेल, वाई और लगा दिया, क्या बना? प्रोटेंड्री। प्रोटेंड्री का मतलब male matures earlier than female. ये ऐसा टर्म है जिसकी डेफिनेशन आपको याद करने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि वर्ड का मीनिंग आपको सिखा रहा है। फ्लावर के केस में हम क्या बोलेंगे, इसका मीनिंग क्या है? Male matures earlier than female, तो उसे बोलते हैं प्रोटेंड्री। एंड्रो माने मेल, एंड्रोजेंस मेल हार्मोन्स होते हैं कि नहीं? अब फ्लावर के केस में हम ये बोलेंगे कि the dehiscence of anther occurs much before the stigma becomes receptive. नहीं बोल सकते आप, एंथर का डाइसेंस कब हो जाएगा? जब स्टिग्मा रिसेप्टिव ही नहीं था, तो मेल पहले मैच्योर कर गया कि नहीं कर गया, है ना। अब दूसरा क्या हो जाएगा भाई? दूसरा हो जाएगा प्रोटोगाइनी। कितना आसान है, गाइनी माने female, G Y N Y, gyny. What is protogyny? Female matures earlier than male. किसी प्लांट में ऐसा भी होता है, किसी प्लांट में ऐसा भी होता है। अगर कोई बाइसेक्सुअल एनिमल है तो हो सकता है वहां पे ये भी होता हो, हो सकता है वहां पे ये भी होता हो। तो प्रोटोगाइनी को फ्लावर में कैसे समझाएंगे? Stigma becomes receptive much before the dehiscence of anther. हम जानते क्या हैं और हम लिख क्या रहे हैं? हम सही मीनिंग जानते हैं और हम वो लिख रहे हैं जिस पर हमको मार्क्स मिलेंगे एग्जामिनर से। हम जानते ये हैं कि प्रोटेंड्री का मतलब है male matures earlier than female. अगर हम ये लिख करके आएंगे तो एग्जामिनर हमें मार्क्स नहीं देंगे। अगर हम लिख करके आएंगे the dehiscence of anther occurs much before the stigma becomes receptive, this is protandry, तो एग्जामिनर खुश होकर के पूरे नंबर देगा। यहां पे अगर हम लिख देंगे प्रोटोगाइनी में कि female matures earlier than male, तो मार्क्स मिलेंगे नहीं। क्या बोलना है? Stigma becomes receptive much before the dehiscence of anther. आप समझ रहे हैं? ठीक है। अगर डाइकोगेमी हुई तो सेल्फ पॉलिनेशन सपोर्ट होगा कि क्रॉस? शाबाश। तो इसका क्या नाम हो जाएगा? इसका अपोजिट बता दिया मैंने आपको, डाइकोगेमी। यहां पे क्या लिखा है? Anther dehiscence and stigma receptivity are synchronised. ये किसको सपोर्ट कर रहा है? सेल्फ पॉलिनेशन को। इसका अपोजिट क्या हो गया? डाइकोगेमी। वो किसे सपोर्ट कर रहा है? Cross pollination. आपको ये समझ में आया कि पॉलिनेशन जैसा आसान टॉपिक आपके लेवल पर कितना बेहतरीन हो सकता है? एनसीईआरटी में सब लिखा है, मैं अपनी तरफ से कुछ नहीं बोल रहा हूं। यही मैं आपसे कह रहा था कि सेकेंडरी स्कूल के लेवल पर कैसे पढ़ना है समझ लो। ऑलराइट, चलो इसका नाम क्या रख दें भाई? दोनों गैमीट एक ही टाइम पर मैच्योर हो रहे हैं, इसे होमोगैमी कहते हैं, है ना? हालांकि होमोगैमी का मतलब क्या था? एक जैसे गैमीट, तो इसलिए इसको लिखते नहीं है हम, बट समझ लेते क्योंकि हमारी एनसीईआरटी बुक कह रही है होमोगैमी का मतलब होता है एक जैसे गैमीट, तो इसलिए इस वर्ड को लिखना नहीं है। एक और बात बची, The length of filament and style are same. क्या लगता है इस बात को मैं कोई दम है? है ना भाई? भाई अगर फिलामेंट छोटा है और स्टाइल लंबा है तो पॉलन ग्रेन कैसे पहुंचेंगे? क्या पता वो दूसरे पे चले जाएं। अब ये देखो लेंथ हो गई है ना, ये हो गई लेंथ, तो यहाँ से यहाँ आराम से चले जाएंगे, और पास हों क्लोज हों है ना तो ज़्यादा बेहतर है। थोड़े से बड़े हैं और इधर को मुड़े हुए हैं तो वहीं नीचे ही गिरेंगे पॉलन ग्रेन। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि फिलामेंट की लेंथ और स्टाइल की लेंथ ये सेम है। अगर ये डिफरेंट होगी तो किसे सपोर्ट करेगा? क्या हमारी एनसीईआरटी बुक में ये पॉइंट लिखा हुआ मिलना चाहिए हमें आउटब्रीडिंग डिवाइसेस में? अभी नहीं पढ़ ले, ढूंढेंगे कि इसका अपोजिट पॉइंट है वहां पर कि नहीं है। एक पॉइंट और बचा, what is that? Self compatibility. भूल गए क्या? गलती तो मेरी है, है ना? मेरी गलती यह है कि मैं इलेवेंथ की हर चीज़ आपको नहीं दोबारा से बताता, रिपीट नहीं करता, रिवाइज नहीं कराता, और आप भी पूछते नहीं है। चैप्टर वन निकल गया भाई साहब, मना भाई चैप्टर वन निकल गया और किसी बच्चे ने ये नहीं पूछा कि सर ये एक नाम लिखा हुआ है, इसका मीनिंग बता दो, बता दीजिए, बता दे, व्हाटएवर, जैसे भी आप बात करना चाहें। हैं था ये चैप्टर वन में हर्माफ्रोडाइट था कि नहीं था? मैंने सुना किसी को बोलते हुए, एक टीचर बच्चों को बता रहे हैं कि अगर प्लांट हो तो बाइसेक्सुअल बोलना और एनिमल हो तो हर्माफ्रोडाइट बोल देना उसे। इलेवेंथ में चैप्टर फोर एनिमल किंगडम में जब एनिलिडा पढ़ा था तब वहां पर यह क्लियर किया था आपको, फिर से सुन लीजिए। बाइसेक्सुअल मींस मोनोशियस, यस और नो? ये सेल्फ कंपैटिबल हो सकता है, अपने मेल गैमीट से अपने फीमेल गैमीट को फ्यूज करा सकता है, जैसे कि पी प्लांट, हाँ या ना? तो क्या कहलाएगा वो? Self compatible. और अगर अपने मेल गैमीट से अपने फीमेल गैमीट को फ्यूज ना कराए, जैसे अर्थवॉर्म, जैसे अर्थवॉर्म, तो क्या कहलाएगा? सेल्फ इनकम्पैटिबल। यही कहलाता है हर्माफ्रोडाइट। हर्माफ्रोडाइट फ्लावर्स हो सकते हैं, बिल्कुल हो सकते हैं, प्लांट भी हो सकते हैं, एनिमल भी हो सकते हैं। हर्माफ्रोडाइट का मतलब सेल्फ इनकम्पैटिबल। अब देखिए इधर ध्यान से सुनिए, every hermaphrodite is a bisexual, but every bisexual is not hermaphrodite. Yes और नो? पी प्लांट क्या है? सेल्फ कंपैटिबल है, लेकिन earthworm being bisexual is not able to fuse its own male gamete with its own female gamete, so that is self incompatible. अब बताओ सेल्फ पॉलिनेशन में किस पॉइंट को रखें? सेल्फ कंपैटिबिलिटी को, और क्रॉस पॉलिनेशन में सेल्फ इनकम्पैटिबिलिटी। यस और नो? नेचर में किसको प्रमोट करती है? सेल्फ इनकम्पैटिबिलिटी नेचर में किसको प्रमोट करती है? क्रॉस पॉलिनेशन। ठीक है, अब क्वेश्चन क्या आता है आपके लिए, ये सुन लीजिए। क्वेश्चन लिखा होता है self incompatibility is a natural barrier. लिखिए, self incompatibility is a natural barrier to promote, to promote cross fertilization. हम खाली प्लांट्स की बात क्यों करें भाई, हम क्रॉस पॉलिनेशन क्यों लिखें? हम क्या लिखेंगे? Cross fertilization, full stop, explain. ये क्वेश्चन है, फुल स्टॉप एक्सप्लेन। इस लाइन पर आपको अपने, आ, क्या कहते हैं ना, व्यूज नहीं, इंपॉर्टेंट व्यूज देने, व्यूज नहीं, इंपॉर्टेंट व्यूज। आपके व्यूज थोड़ी होते हैं, आपके इंपॉर्टेंट व्यूज होते हैं भाई। आप लोग वीआईपीज हैं, हैं कि नहीं? आस्क योर पेरेंट्स, पता चल जाएगा कि आप वीआईपी हैं कि नहीं। यस यू आर। जो आप कहते हैं वो होता है, वीआईपी ऐसे ही होते हैं, जो वो कहते हैं वो होता है।
अब थोड़ा सा बुक को देख लें, बातें बहुत हो गई आज। तुम लोग अगर कम बोलो तो पढ़ाई हो जाए क्लास में, इतनी बातें करते हो। Page number 27, pollination, article 2.2.3। In the preceding section, you have learned that the male and female gametes in flowering plants are produced in the pollen grain and embryo sac respectively. देख लिया, मेल गैमीट कहाँ बन रहा है? पॉलन ग्रेन में। पॉलन ग्रेन मेल गैमीट नहीं है। आया समझ में? ठीक है। As both of the gametes are non-motile, they have to brought together for fertilization to occur. How is this achieved? Pollination is the mechanism to achieve this objective. Transfer of pollen grain straight from the anther to the stigma of a pistil is termed pollination. Simple form में अभी pollination बताया है, यही तो हमने भी लिखा था। Transfer of pollen grain from anther to stigma, yes और नो? इन्होंने पिस्टल लिख दिया उसकी जगह, क्या परेशानी है? Flowering plants have evolved an amazing array of adaptations to achieve pollination. They make use of external agents to achieve pollination. बेचारों को पता भी नहीं चलता कि हम पॉलिनेशन करा रहे हैं, ना इंसेक्ट्स को ना बर्ड्स को, किसी को नहीं पता चलता कि हम पॉलिनेशन करा रहे हैं। बताओ कौन समझदार हुआ, प्लांट्स के एनिमल्स? समझे? प्लांट्स आर वेरी लकी, उनको कहीं नहीं जाना पड़ता अपना खाना पाने के लिए, ऊपर वाले ने हर चीज़ उनको वहीं पर दी है जहां वो हैं, और हमें ढूंढना पड़ता है। तो पेड़ हमसे ज़्यादा लकी हैं, हर चीज़ वहाँ पहुँचती है उनके पास। सोचते नहीं आप लोग कभी इस तरह से। Can you list the possible external agents? अभी नहीं, अभी वक्त नहीं है एजेंट्स का नाम लिखने के, एक बार टॉपिक पूरा पढ़ लें तब लिखेंगे अच्छे से, है ना। अगर कोई काम इस काबिल है कि वो किया जाए तो वो काम इस काबिल भी है कि अच्छी तरह किया जाए। किसने कहा था? Doctor Zakir Hussain, the president of India. क्या बोला था? या तो कोई काम करो मत, और करो तो अच्छे से करो। अगर आपको लगता है कि हमें लिखना है तो इसका मतलब क्या हुआ, अच्छे से लिखेंगे। अगर कोई काम इस काबिल है कि वो किया जाए तो वो काम इस काबिल भी है कि अच्छी तरह किया जाए। आपको लगता है आज पढ़ाई कर लें, तो कैसे पढ़ाई करनी है पता है? ये उन्होंने बोल दिया, बड़े लोगों की बड़ी बड़ी स्पीच होती है, उनकी स्पीच इतनी सी थी बस एक बार में क्या क्या हट गए, वो बच्चों की समझ में आ गई बात, जिसकी समझ में आ गई वो सब कामयाब हैं। और हमारी बॉडी में इसको बोलते हैं ऑल और नन प्रिंसिपल। जब हम नर्व कंडक्शन पढ़ते हैं, चैप्टर 21 क्लास 11, एक टॉपिक है GCT, generation conduction and transfer of nerve impulse, तो वहां लिखा हुआ है कि अगर नर्व इंपल्स कंडक्ट होगा तो बहुत अच्छे से होगा, वरना नहीं होगा।
ऑल और नन प्रिंसिपल। अगर मसल कॉन्ट्रैक्ट होगी तो अच्छे से होगी वरना नहीं होगी। अगर हार्ट बीट ओरिजिनेट होगी तो अच्छे से होगी वरना नहीं होगी। परफेक्शन होगा या नहीं होगा? So either do the things perfectly और डोंट डू इट. आया कुछ समझ में? अगर कोई काम इस काबिल है कि वो किया जाए तो वो काम इस काबिल भी है कि अच्छी तरह किया जाए। ऑल और नन प्रिंसिपल कहते हैं इसे। हमारी बॉडी में कहाँ कहाँ है? हर जगह है। Kinds of pollination, depending on the source of pollen, pollination can be divided into three. इन्होंने तीन बताए हैं। Autogamy, in this type pollination is achieved within the same flower, transfer of pollen grain from the anther to the stigma of the same flower. अब यहाँ पर ये चेंजेस ला रहे हैं ना। In a normal flower which opens and exposes the anther and stigma, complete autogamy is rather rare. Autogamy in such flower requires synchrony in the pollen release and stigma receptivity. आ गया पॉइंट के नहीं? एनसीईआरटी ने छोड़ा कुछ नहीं है, हमने इसको निकाला बाहर के नहीं, हमने समझ करके लिखे पॉइंट, बुक में भी वही लिखा हुआ है। कुछ समझ में आ रही है बात? पहले ये सीख लीजिए कि पढ़ना कैसे है, पढ़ के नहीं सीखना है, सीख के पढ़ना है। आगे, the anthers and stigma should, लो भाई ये भी आ गया, लाई क्लोज टू ईच अदर, ये भी हो गया, ये वाला पॉइंट भी आ गया। Some plants such as Viola, the common pansy, Oxalis and Commelina, as shown in figure 2.9. ए क्या है? पेंजी बना हुआ है, हाँ या ना? और सी में देखो एक प्लांट बना हुआ है जिसमें कैस्मो और क्लाइस्टोगैमस फ्लावर दोनों हैं, ठीक है। ये कोई भी हो सकता है क्योंकि बुक में लिखा है, ऊपर पढ़िए, ऑक्सैलिस हो या कमेलाइना हो या कॉमन पेंजी हो, तो ये कमेलाइना हो सकता है क्योंकि ऑक्सैलिस की पत्तियाँ तो ऐसी होती नहीं है, हाँ या ना, ठीक है ना। और पेंजी का इन्होंने फ्लावर ऊपर बना दिया तो ये कमेलाइना हो सकता है। अब आप बताइए, ये फिगर देख के एक बार में आप हट गए, अब उन्होंने पूछ लिया बताओ क्लेस्टोगैमस फ्लावर ऊपर होते हैं कि कैस्मोगैमस? चार ऑप्शन बनेंगे कि नहीं? चार ऑप्शन बनेंगे कि नहीं? तो आपको इस डायग्राम से सीखना है। You have to place, cleisto नीचे क्यों है, कैस्मो ऊपर क्यों है? क्योंकि वो फ्लावर बड खुलेंगी, खुलेंगी तो उन्हें एजेंट्स चाहिए, उन्हें ऊपर होना पड़ेगा, तभी तो पॉलिनेशन होगा, हवा में एक्सपोज होना पड़ेगा। You are getting the points? तो इन तीनों में, वायला में भी, ऑक्सैलिस में भी, कमेलाइना में भी दो तरह के फूल खिलते हैं, नीचे वाले क्लीस्टोगेमस, ऊपर वाले कैस्मोगेमस। चैज्मो भी कह सकते हैं, आपकी मर्जी है, केमिस्ट्री कहेंगे कि केमिस्ट्री कहेंगे।
So such flower buds do not ever open. वो तो फ्लावर को ही लिख रहे हैं। In such flower the anther and stigma lie close to each other. When anther dies in the flower bud, pollen grains come in contact with the stigma to effect pollination. Thus cleistogamous flowers are invariably autogamous. कोई चांस ही नहीं है क्रॉस का। इनवेरिएबली का मतलब विदाउट एनी एक्सेप्शन। और पढ़ो आगे, it assures invariably autogamous as there is no chance of cross pollen landing on the stigma. Cleistogamous flowers produce assured seed set even in the absence of pollinators. Advantage हुई, सेल्फ पॉलिनेशन की भी एडवांटेज हुई है। Do you think that cleistogamy is advantageous or disadvantageous to the plant? Why? So in the sense of seed setting it is advantageous, but in the sense of variation it is disadvantageous. हाँ या ना? We'll continue with this in the next class बच्चों।